हेलो स्टूडेंट्स, हम आज की इस वीडियो में 1793 के चार्टर एक्ट के बारे में विस्तार से जानेंगे। अब हम लोग आज के अपने टॉपिक की ओर चलते हैं। सत्रह सौ तिरानवे के चार्टर अधिनियम को 1793 का ईस्ट इंडिया कंपनी अधिनियम भी कहते हैं। सत्रह सौ तिरानवे का चार्टर एक्ट बंगाल के गवर्नर जनरल लॉर्ड कॉर्नवालिस के समय ब्रिटिश संसद द्वारा पारित एक महत्वपूर्ण अधिनियम था, जिसका उद्देश्य भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी के व्यापारिक अधिकारों को अगले 20 वर्षों के लिए बढ़ाना था। सत्रह सौ तिरानवे का चार्टर अधिनियम ब्रिटिश भारत में एक महत्वपूर्ण मील का पत्थर साबित हुआ, क्योंकि इस अधिनियम ने ईस्ट इंडिया कंपनी के अधिकार को दो दशकों तक बढ़ा दिया और ब्रिटिश क्षेत्रीय प्रभाव का विस्तार किया। अब हम लोग 1793 के चार्टर एक्ट के प्रावधान को देख लेते हैं, जिसमें से फर्स्ट है ईस्ट इंडिया कंपनी के व्यापारिक अधिकार को 20 वर्षों तक बढ़ाने का प्रावधान। सत्रह सौ तिरानवे के चार्टर एक्ट के द्वारा ईस्ट इंडिया कंपनी के व्यापार का अधिकार अगले 20 वर्षों तक के लिए बढ़ा दिया गया। नेक्स्ट है गवर्नर जनरल के अधिकारों को बढ़ाने का प्रावधान। इस चार्टर एक्ट के द्वारा गवर्नर जनरल के अधिकारों को थोड़ा और बढ़ा दिया गया। अब बंगाल का गवर्नर जनरल मद्रास और बम्बई के क्षेत्रीय गवर्नरों द्वारा पारित कानूनों को रद्द कर सकता था। नेक्स्ट है ब्रिटिश सरकार को भारतीय राजस्व से सालाना पाँच lakh British pound British company के द्वारा देने का प्रावधान। सत्रह सौ तिरानवे के चार्टर एक्ट के तहत यह प्रावधान किया गया कि सभी खर्चा करने के बाद कंपनी को ब्रिटिश सरकार को भारतीय राजस्व से सालाना पाँच लाख ब्रिटिश पाउंड का भुगतान करना पड़ेगा। नेक्स्ट है कंपनी के वरिष्ठ अधिकारी बिना अनुमति के भारत नहीं छोड़ सकते। सत्रह सौ तिरानवे के चार्टर एक्ट के तहत कंपनी के वरिष्ठ अधिकारी बिना अनुमति के भारत नहीं छोड़ सकते। अगर वे ऐसा करते हैं तो इसे उनका इस्तीफा माना जाएगा। नेक्स्ट है गवर्नर जनरल और उनकी परिषद के सदस्यों की योग्यता निर्धारित करने का प्रावधान। सत्रह सौ तिरानवे के चार्टर एक्ट के द्वारा गवर्नर जनरल और उसकी परिषद के सदस्यों की योग्यता निर्धारित की गई। इस एक्ट के द्वारा गवर्नर जनरल और उसकी परिषद के सदस्यों की योग्यता की व्याख्या करते हुए कम से कम 12 वर्षों का भारत में रहने का अनुभव अनिवार्य कर दिया गया। नेक्स्ट है अनुपस्थित होने पर गवर्नर जनरल को गवर्नर जनरल के परिषद से एक उपाध्यक्ष को नियुक्त करने का अधिकार।
सत्रह सौ तिरानवे के चार्टर एक्ट के द्वारा गवर्नर जनरल को यह अधिकार दिया गया कि जिस समय वो बंगाल से अनुपस्थित होता है, वह अपनी परिषद के असैनिक सदस्यों में से एक उपाध्यक्ष को नियुक्त कर सकता है। नेक्स्ट है, बोर्ड ऑफ कंट्रोल का वेतन भारत से देने का प्रावधान। सत्रह सौ तिरानवे के चार्टर एक्ट में यह तय किया गया कि बोर्ड ऑफ कंट्रोल बीओसी का वेतन अब भारत से जाएगा। इसी के साथ मेरा आज का वीडियो समाप्त होता है। हम लोग फिर मिलेंगे नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।